हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो मैथ का बेसिक लेवल का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, राम और मोहन पाँच दिन में पंद्रह सौ रुपये कमाते हैं, तो राम सात दिन में कितना रुपए कमाएगा? देखिए इस प्रश्न को हल करना बहुत आसान है। देखिए सबसे पहले लिखेंगे पाँच दिन बराबर पाँच दिन में कितना कमाते हैं, वह देखिए यहाँ पर है पंद्रह सौ रुपये। तो इसको देखिए हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। अब देखिए हम लोग सबसे पहले निकालेंगे कि अगर एक दिन काम करेंगे तो वह कितना रुपए कमाएंगे। देखिए एक दिन का निकालने के लिए आपको पाँच से पंद्रह सौ में भाग को लगाना है। तो चलिए अब हम लोग पंद्रह सौ में पाँच से भाग को लगाते हैं। देखिए पाँच से पंद्रह को काटे, यह कट जाएगा तीन बार में। इसके अंत में देखिए दो जीरो है तो यहाँ पर दो जीरो लग जाएगा। यानी देखिए एक दिन में कितना रुपए कमाएंगे, वह कमाएंगे तीन सौ रुपये। देखिए यह जो तीन सौ रुपये है, यह दो व्यक्ति मिल करके यह रुपये कमा रहे हैं। तो देखिए यह जो तीन सौ है, इसका आधा वह होगा राम का और इसी का आधा वह हो जाएगा मोहन का। तीन सौ का आधा कितना होता है, वह होता है डेढ़ सौ। यानी यह हो गया राम का और डेढ़ सौ जो बचेगा वह हो जाएगा मोहन का। तो देखिए प्रश्न में है राम सात दिन में कितना रुपए कमाएगा। देखिए राम जो है वह एक दिन में डेढ़ सौ रुपये कमा रहा है। तो सात दिन का निकालने के लिए आपको डेढ़ सौ में सात से गुना को करना है। सात से गुना जीरो में करें यह हो जाएगा जीरो। सात से गुना पाँच में करें यह होगा पैंतीस का पाँच और तीन हो जाएगा हासिल। सात से गुना एक में करें यह हो जाएगा सात और तीन था हासिल तो यह हो जाएगा दस। यानी राम अगर सात दिन काम को करता है तो वह कमाएगा एक हज़ार पचास रुपये। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, एक दर्जन केले का मूल्य चौरासी रुपये है, तो तीन दर्जन पाँच केले का मूल्य कितना होगा। देखिए इसको हल करने के लिए सबसे पहले आपको लिखना है एक दर्जन बराबर, देखिए एक दर्जन का दाम कितना है, वह है चौरासी रुपये। तो इसको हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। देखिए यहाँ पर प्रश्न में है तीन दर्जन का दाम को हम लोग सबसे पहले निकालेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे तीन दर्जन बराबर, देखिए जो एक दर्जन का है इसमें हम लोग तीन से गुना को करेंगे। तीन से गुना चार में करें यह होगा बारह का दो और एक हो जाएगा हासिल। तीन से गुना करें आठ में तो यह हो जाएगा चौबीस और एक था हासिल तो यह हो जाएगा पच्चीस। यानी देखिए तीन दर्जन का दाम कितना आ गया, वह आ गया दो सौ बावन रुपये। लेकिन देखिए अभी भी पाँच केले का मूल्य को निकालना है। तो देखिए इसको निकालने के लिए यहाँ पर देखिए एक दर्जन है, एक दर्जन में कितने केले होते हैं, वह होते हैं बारह केले। तो सबसे पहले इसको हम लोग इस तरह से लिखेंगे। यहाँ पर देखिए चौरासी है, यानी देखिए आप एक दर्जन बराबर चौरासी रुपये लिखें या फिर बारह केले बराबर चौरासी रुपये, यह दोनों मतलब सेम है। अब देखिए आपको यहाँ से एक केले के दाम को निकालना होगा। देखिए एक केले के दाम को निकालने के लिए यह बारह से चौरासी में भाग को लगाना है। देखिए बारह से चौरासी को काटें, यह कट जाएगा सात बार में, यानी एक केले का दाम कितना गया, वह आ गया सात रुपये। यहाँ पर देखिए पाँच केले का दाम को निकालना है, तो यहाँ पर लिखेंगे पाँच केले बराबर, देखिए जो एक केले का दाम होगा इसमें आपको पाँच से गुना को करना है। सात से गुना पाँच में करें तो यह हो जाएगा पैंतीस रुपये। यानी देखिए यह जो पैंतीस है यह आ गया पाँच केले का दाम। और देखिए यह जो दो सौ बावन रुपये है यह है तीन दर्जन केले का दाम। यह दोनों को आपस में जोड़ना है, यानी दो सौ बावन और पैंतीस को। देखिए दो और पाँच को जोड़ें तो यह हो जाएगा सात, पाँच और तीन को जोड़ें यह हो जाएगा आठ, और यहाँ पर देखिए दो है, यानी देखिए तीन दर्जन पाँच केले का दाम कितना होगा, वह हो जाएगा दो सौ सतासी रुपये। तो आप लोग इसे भी अच्छे तरह से समझ गए होंगे।